इसमें जो मैं यूज करने वाली हूँ, घर में ये सभी चीजें अवेलेबल होती हैं और नियमित लगाते हैं कि हजारों रुपए की विटामिन सी होता है।
Hello everyone.
Welcome back to my channel, hope you all are doing good. और दिल से दुआ करती हूँ आप अपने घर में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मजे से होंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं समर सीजन, और समर सीजन में इस वक्त बहुत ज्यादा गर्मी शुरू हो गई है। गर्मी के समय पर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है या नॉर्मल स्किन है, अगर आप बाहर जाती हैं, वर्किंग वुमेन है या आपको घर पर ही रहना पड़ता है, तो भी पसीने से, धूल से और चिपचिपाहट से आपकी स्किन को बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आपके चेहरे पर बहुत सारे दाग धब्बे, ब्लेमिशेस एंड पिगमेंटेशन शुरू हो जाती है। ये ज़्यादा हाइपर हो जाती है तो आपको डॉक्टर के पास भी जाना पड़ता है। तो मार्केट में या ऑनलाइन आपको बहुत सारे स्किन केयर प्रोडक्ट मिल जाएंगे जो हजारों रुपए में तो आते ही हैं, साथ ही सभी के लिए इफेक्टिव नहीं होते हैं, यानी अदर अदर स्किन टाइप्स के हिसाब से वो बनाए गए हैं। तो गाइज मैं आज एक ऐसी homeremedy आपके साथ शेयर करूंगी जो तीन ही चीजों से बनने वाली है। ऑल स्किन टाइप है, यानी आपकी स्किन ड्राई है, नॉर्मल है या आपकी स्किन ऑयली है, और कोई भी किसी भी तरीके की सनटैन प्रॉब्लम हो, स्पॉट हो, काले घेरे हो, पिगमेंटेशन हो या एक्ने प्रॉब्लम हो, सभी से आपको निजात मिलेगी और तीन ही चीजों से बनने वाली है। घर में ये सभी चीजें अवेलेबल होती हैं।
नियमित रूप और
से इस diy को होम अप्लाई करते हैं तो ये चमत्कारी वर्क करती है और कुछ ही दिनों में आपके चेहरे से ये सारी प्रॉब्लम से निजात मिलने वाली है। आपकी स्किन spotless हो जाएगी, glowing हो जाएगी, smooth हो जाएगी और आपको किसी भी ऐसी महंगी क्रीम लगाने की जरूरत नहीं होगी। तो यही मेरी वीडियो का टॉपिक है और मैं ऐसी ही homeremedy आपके साथ शेयर करूंगी जो ऑल स्किन टाइप है और कुछ ही मिनटों में आपके घर पर बन जाएगी और मुश्किल से 10 से 20 रुपए में ये बनने वाली है। तो जल्दी से ज्यादा बड़ी वीडियो ना करते फटाफट से हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं और वीडियो करते हैं स्टार्ट।
तो गाइज़ यही फेस पैक हमें तैयार करना है और ये फेस पैक बनाने के लिए ना तो हमें ज़्यादा टाइम की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत। सभी कुछ हमारे किचन में होती है और पैसा तो एक भी नहीं लगने वाला है।
सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है हमारा ऑरेंज पील। और ऑरेंज पील ये आप घर में अपने ही जो संतरा होता है उसके छिलकों को अच्छे से सुखा लीजिएगा, धूप में नहीं सुखाना है। और सूखने के बाद में कुछ इस टाइप से हो जाते हैं, खुद देखिए बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं। और इसको अच्छे से मिक्सी में पीस लेना, बहुत आसानी से मिक्सी में पिस जाते हैं गाइस। चाहे तो आप मार्केट का भी ले सकते हैं, वो आपको ख़रीदना पड़ेगा।
मैंने इसको एक डब्बे में स्टोर कर लिया है, तो आप भी एक किसी भी डब्बे में स्टोर कर सकते हैं। चाहे इसके साथ मैंने लिए है घर की बनी हुई दही और दही के साथ मैंने लिया है शहद, शहद और उसके बाद में मैंने लिया है raw milk. सो गाइज इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अगर आप वर्किंग मैन या वुमेन हैं तो आपको इसे फुल बॉडी पर लगाने के लिए इसकी मात्रा बढ़ानी पड़ेगी। और जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, ऑरेंज पील में एंटीऑक्सीडेंट की भरपूर मात्रा होती है और विटामिन सी भी भरपूर होता है। ये आपकी सनटैन की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है और स्किन टोनर का काम करता है, नेचुरल बॉडी ब्लीच है और एक्ने पिंपल्स में भी ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग काम करता है। हनी की बात करें तो हनी भी एंटी एजिंग का काम करता है, साथ में आपका कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है, देन पिंपल्स को भी दूर करता है और मॉइस्चराइजिंग का काम भी करता है। मिल्क और Curd भी आपका नेचुरल क्लींजर का काम भी करते हैं गाइस और आपकी स्किन को सॉफ्ट भी बनाते हैं। इसी तरीके से आप अपनी पूरी बॉडी पर, अगर आपको सनटैन की प्रॉब्लम तो आप पूरी बॉडी पर लगा सकते हैं। इसको अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा इजी है गाइस। इसको अप्लाई करने के बाद आपको सूखने तक छोड़ना है। इसको सूखने के बाद में आपको देख लेना है कि सूख जाता है तो इसको डायरेक्ट वॉश नहीं करना है और ना ही टाइट हाथों से मसाज करनी है गाइस। आपको बहुत सॉफ्ट हाथों से, हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसको नॉर्मल वाटर से वॉश कर देना है। तो गाइज़ आप रिज़ल्ट खुद देख सकते हैं। अगर आप इसको डेली भी यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन लाइट ब्राइट होती चली जाएगी और आपकी एक्ने प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना। मिलती हूँ फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।